बोलीवुट की मशूर फिल्म टॉयलेट एक प्रेम कथा तो आपने देखी ही होगी ऐसा ही एक वाक्या खुरसी पार भिलाई में भी देखने को मिला है जहां घर में शोचाले ना होने की वज़े से घर की बहु अपने माईके में बैठी है और कहती है जब तक घर में टॉयलेट नहीं बनेगा मैं नहीं आऊंगी पिता बिखारी प्रसाद ने अपने बेटे की शादी बड़े ही अर्मानों से करवाई थी पर उन्हें क्या पता था कि उनकी वहु से सेवा करवाने का उन्हें मौका ही नहीं मिलेगा यह पूरा मामला बोलीवुड की मशूर फिल टॉयलेट एक प्रेम कथा से काफी मिलता जुलता है भिलाई के सौंदर्य में चार चांद लगाने के लिए और नेशनल हाईवे पर यातायात का दबाव कम करने के उद्देश्च से कैनाल रोड का निर्मान कराए जा रहा है जिसे बनाने के लिए कई लोगों के घर शती ग्रस्त हो गए उसी में नागेश्वर के घर का वह हिस्सा जिसमें शोचाल्य बना था वह भी तूट गया नगर निगम भिलाईद वारा यह कहा गया था कि शोचाल्य दुबारा बनवा कर दिया जाएगा परंतु आज तक नगर निगम के अधिकारी नागेश्वर के घर जाँकने तक नहीं आए और शोचाल्य तूट जाने के बाद नागेश्वर की धर्म पतनी शिल्पा घर में शोचाल्य ना होने की वज़े से अपने माई के चली गई घर के अन्य सदस्य भी घर में शोचाले ना होने का दंश झेल रहे हैं क्योंकि उन्हें सुबह उजाला होने के पहले दूर दरास खुले में शोच करने जाना पड़ता है वहीं दूसरी तरफ हमने नागेश्वर की पतनी शिल्पा से भी मिलकर ये था स्थिती जानने का प्रयास किया परंतु शिल्पा ने मिलने से साफ इंकार कर दिया और फोन पर ही अपनी आप बीती बताई बेशक भिलाई में बनने वाला कैलाल रोड भिलाई की खुबसूर्ती को चार चांद लगा देगा परंतु स्थिती कुछ और ही पैदा हो गई है दुख भिलाई से राजेंद्र गाडे वेसुनील सोनी की रिपोर्ट ऐसी ही लेटेश को बरे पाने के लिए बल इकन को खिलिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें थान्यवारी परंकेट एंटर्प्राइब